हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? क्या आपको भी कहानियाँ सुनना बहुत ज़्यादा पसंद है? तो हमारे चैनल पे आए हैं ना तो कहानियाँ ज़रूर मिलेंगी। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नई कहानी, जिसका नाम है Akbar Birbal की कहानी। एक बार की बात है, Birbal दरबार में मौजूद नहीं थे। इसी बात का फ़ायदा उठाकर कुछ मंत्री लोगों ने Birbal के खिलाफ महाराज Akbar के कान भरने लगे। उनमें से कहने लगा, महाराज, आप केवल Birbal को ही हर ज़िम्मेदारी देते हैं और हम काम में उनकी सलाह ही ली जाती है। इसका मतलब यह है कि हमें आप उपयोग नहीं समझते। मगर ऐसा नहीं है, हम भी Birbal जितने ही योग्य हैं। महाराज को Birbal बहुत प्रिय थे। वह उनके खिलाफ कुछ नहीं सुनना चाहते थे, लेकिन उन्हें मंत्रीगणों को निराश ना करने के लिए एक समाधान निकाला। उन्होंने उनसे कहा, मैं तुम सभी से एक प्रश्न का जवाब चाहता हूँ, मगर ध्यान रहे, अगर तुम लोग इसका जवाब ना दे पाए तो तुम सबको फांसी की सजा सुना दी जाएगी। दरबारियों ने झिझक कर महाराज से कहा, ठीक है महाराज, हमें आपकी ये शर्त मंजूर है, लेकिन पहले आप प्रश्न तो पूछिए। महाराज ने कहा, दुनिया की सबसे बड़ी चीज क्या है? ये सवाल सुनकर सभी मंत्रीगण एक दूसरे का मुँह ताकने लगे। महाराज ने उनकी ये स्थिति देखकर कहा, याद रहे, इस प्रश्न का उत्तर सटीक होना चाहिए। मुझे कोई भी अटपटा सा जवाब नहीं चाहिए। इस पर मंत्रीगण ने राजा से इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए कुछ दिन की मोहलत मांगी। राजा भी इस बात के लिए तैयार हो गए। महल से बाहर निकलकर सभी मंत्रीगण इस प्रश्न का उत्तर ढूँढने लगे। पहले ने कहा, दुनिया की सबसे बड़ी चीज तो भगवान है। दूसरे ने कहा, नहीं नहीं, दुनिया की सबसे बड़ी चीज तो भूख है। तीसरे ने दोनों के जवाब को नकार दिया और कहा कि भगवान कोई चीज नहीं है और भूख को भी बर्दाश्त किया जा सकता है। इसलिए राजा के प्रश्न का उत्तर इन दोनों में से कोई नहीं है। धीरे धीरे समय बीतता गया और मोहलत के लिए सभी दिन गुजर गए। फिर भी राजा द्वार पूछे गए प्रश्न का जवाब ना मिलने पर सभी मंत्रीगणों ने अपनी जान की फिक्र सताने लगी। कोई अन्य उपाय ना मिलने पर वो सभी Birbal के पास पहुँचे और अपने पूरी कहानी उन्हें सुना दी। Birbal पहले से ही इस बात से परिचित थे। उन्होंने उनसे कहा, मैं तुम्हारी जान बचा सकता हूँ, लेकिन तुम्हें वही करना होगा जैसा मैं कहूँ। सभी Birbal की बात पर राजी हो गए।
अगले ही दिन Birbal ने एक पालकी का इंतज़ाम किया। उन्होंने दो मंत्रीगणों को पालकी उठाने का काम दिया, तीसरे से अपना हुक्का पकड़वाया और चौथे से अपने जूते उठवाए। वह स्वयं पालकी में बैठ गए। फिर उन सभी को राजा के महल की ओर चलने का इशारा कर दिया। जब सभी Birbal को लेकर दरबार में पहुँचे तो महाराज इस मंजर को देखकर हैरान थे। इससे पहले कि वो Birbal से कुछ पूछते, Birbal खुद ही बोल पड़े, महाराज, दुनिया की सबसे बड़ी चीज गरज होती है। अपनी गरज के कारण ही ये सब मेरी पालकी उठा रहे हैं और यहाँ तक लेकर आए हैं। यह सुनकर महाराज मुस्कुराए और सभी मंत्रीगण शर्म के मारे सिर झुकाए खड़े थे। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी की भी योग्यता से जलना नहीं चाहिए, बल्कि उससे सीख लेकर खुद को भी बेहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। तो उम्मीद है कि आज की कहानी आपको बहुत पसंद आई है। तो बच्चों, अगर आप ऐसी ही और मज़ेदार कहानियाँ सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जब भी एक नई कहानी आए तो आपके पास इसका अपडेट आ जाए। तब तक के लिए बाय बाय।